नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के बोर्ड परीक्षाओं के रिजल्ट के बारे में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश ही क्या पूरे इंडिया का जो रिजल्ट है वो इस समय रुका हुआ है। मतलब रिजल्ट ही क्या, पूरा के पूरे जो भी कार्य हैं वो सभी रुके हुए हैं। और क्यों रुके हुए हैं वो भी आप अच्छी तरह से जानते हैं, क्योंकि दोस्तों पूरी दुनिया में इस समय कोरोना वायरस का कहर टूटा हुआ है, जिसकी वजह से कोई भी काम अपने तय समय पर नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों, इन सभी के बीच में उत्तर प्रदेश बोर्ड ने उत्तर प्रदेश बोर्ड के जो 10th और 12th का रिजल्ट था उसको घोषित करने की तैयारी पूरी कर ली है और उन्होंने रिजल्ट की तिथि भी घोषित कर दी कि आपका रिजल्ट किस दिन आने वाला है। तो दोस्तों, यहाँ पर बहुत बड़ी खबर लेकर आया हूँ मैं आज 29 मई 2020 की खबर है। ये बहुत ही बड़ी अपडेट है दोस्तों कि उत्तर प्रदेश बोर्ड परीक्षाओं का रिजल्ट जो 10th और 12th का रिजल्ट रुका हुआ था उस रिजल्ट को आने की अब तिथि घोषित हो चुकी है। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिए एंड तक। इस वीडियो में मैं आपके लिए उत्तर प्रदेश रिजल्ट 2020 के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। कब आपका रिजल्ट आएगा, कब आपके लिए, कैसे आपके लिए डाउनलोड करना होगा, उसके लिए कैसे आप चेक कर पाएंगे, ठीक है, सब कुछ बताने वाला हूँ इस वीडियो में मैं आपके लिए। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, तैयार होने लगा बोर्ड परीक्षाओं का परिणाम, ठीक है। तो बोर्ड परीक्षाओं को जो आपका परिणाम है वो तैयार होने लगा है, आपके रोल नंबर पे आपके मार्क्स चढ़ाए जाने लगे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, खत्म होगा 50 लाख से अधिक छात्र छात्राओं का इंतजार। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के 10th और 12th में इस बार 50 लाख से अधिक छात्र छात्राओं ने पेपर दिए थे, जिनके लिए अभी अपने रिजल्ट का इंतजार है। तो दोस्तों उनका इंतजार अब खत्म होने वाला है, क्योंकि रिजल्ट की तारीख जो है वो घोषित हो चुकी है, ठीक है। अभी यहाँ पर हम देख लेते हैं, UP बोर्ड की हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा का परिणाम तैयार होने लगा है, ठीक है। नब्बे फीसदी से अधिक कापियों का मूल्यांकन पूरा होने के साथ ही बच्चों को मिले अंक विषयवार अंकपत्र पर चढ़ाए जाने लगे हैं, ठीक है। तो नब्बे परसेंट से अधिक जो है कापियों का मूल्यांकन हो चुका है और उनके जो अंक हैं वो उनके विषय के अनुसार उनके रोल नंबर के सामने चढ़ाए जाने लगे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पे, जिस तेजी से मूल्यांकन हुआ है अब परिणाम जून अंत तक आने की पूरी संभावना बन गई है। तो दोस्तों जो आपका मूल्यांकन है वो नब्बे परसेंट से अधिक हो चुका है और बहुत ही तेज़ी से मूल्यांकन हुआ है। तो यहाँ पर आपको एक फ़ायदा हो सकता है कि इस बार क्या है, बहुत ही तेज़ी से मूल्यांकन हुआ है, मतलब जो आपकी कॉपी चेक हुई हैं उनमें बहुत तेज़ी से की हैं, तो आपकी कॉपी उस तरीके से चेक नहीं हो पाई होंगी जिस तरीके से चेक होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर अभी आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ा फ़ायदा होने वाला है कि अगर आपने कुछ थोड़ा बहुत गलत भी करके आए हैं तब भी आपके लिए उसके मार्क्स मिल जाएंगे। मतलब अगर आपने क्वेश्चन को थोड़ा सही किया है और लास्ट में थोड़ा बहुत अगर गड़बड़ भी हो गया है तब भी कोई इतनी तेज़ी से अगर कॉपी चेक करेगा तो आपके लिए वो नहीं पकड़ पाएगा। तो आपके लिए बहुत बड़ा फ़ायदा है यहाँ पे, आपने अगर कुछ गलती से आपसे गलत हो भी गया है तो वो भी आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, अपने रिजल्ट का इंतजार करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम।
इसी के साथ परीक्षा में सम्मिलित 50 लाख से अधिक छात्र छात्राओं का इंतजार भी पूरा हो जाएगा। मूल्यांकन और परिणाम में तैयारी करने की शासनास्तर पर लगातार समीक्षा भी हो रही है, ठीक है। तेईस मई तक कुल तीन पॉइंट दस उत्तर पुस्तिकाओं में सवा दो करोड़ से अधिक का मूल्यांकन हो चुका है, ठीक है। अब अब तक नब्बे प्रतिशत से अधिक कापियाँ जांची जा चुकी हैं और इस हफ्ते सभी दो सौ इक्यासी केंद्रों पर मूल्यांकन पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों नब्बे परसेंट से अधिक जो है वो कापियाँ जांची जा चुकी हैं और दो सौ इक्यासी मतलब दो सौ इक्यासी केंद्रों पर आपका मूल्यांकन हो रहा है, जो इस हफ्ते के लास्ट तक आपका पूरा हो जाएगा। उसके बाद में जून के लास्ट वीक में आपका जो है वो रिजल्ट भी आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, सूत्रों के अनुसार परीक्षार्थियों को विभिन्न विषयों के विभिन्न विषयों में मिले नंबर अंकपत्र पर चढ़ाए जाने के लिए कंप्यूटर फर्मों को तीन चरणों में भेजे जाते हैं, ठीक है। पहले चरण के अंक भेजे जा चुके हैं और जबकि दूसरे चरण के अंक एक दो दिन में भेजे जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में है यहाँ पर अलग-अलग विषयों के अंक रोल नंबर के अनुसार चढ़ाए जाते हैं। तीसरे चरण में अंक भेजने के बाद मिलान का काम शुरू होगा। मूल्यांकन पूरा होने के एक महीने के मूल्यांकन पूरा होने के एक महीने में परिणाम घोषित हो जाता है। इस लिहाज से जून अंत तक रिजल्ट आने की पूरी संभावना है। तो दोस्तों आपका मूल्यांकन जो है वो 90 परसेंट से भी अधिक हो गया है और आपके प्रथम चरण के जो अंक हैं वो कंप्यूटर फर्मों को भेजे जाने लगे हैं और जो सेकंड चरण के आपके जो अंक होंगे वो भी एक दो दिन में भेज दिए जाएंगे। यहाँ पर आप खुद पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों जब आपका मूल्यांकन पूरा हो जाता है तो उसके बाद में आपका रिजल्ट आने में करीब एक महीने का टाइम लगता है। तो दोस्तों आपका जो मूल्यांकन है वो इसी हफ्ते में पूरा हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं। तो आप अभी मई चल रही है तो आपके जून के लास्ट वीक में मतलब आपका रिजल्ट आना तय है, ठीक है। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि सचिव नीना श्रीवास्तव को मिला तीन महीने का सेवा विस्तार भी तीस जून को समाप्त हो रहा है। और यहाँ पर एक बात और भी है कि उत्तर प्रदेश बोर्ड की जो सचिव हैं नीना श्रीवास्तव, उनके लिए तीस महीने का उनका तीन महीने का मतलब उनके लिए जो है एक्सटेंशन दिया गया है सर्विस में, तो उनके लिए तीस जून तक को उनका जो कार्यकाल है वो तीस जून तक समाप्त हो जाएगा। मतलब तीस जून को वो रिटायर हो रही हैं, इसके लिए उनके लिए यहाँ पर दोस्तों ये रिजल्ट भी घोषित करने के बाद ही रिटायरमेंट लेने की लेने जाएंगे वो, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत अच्छी खबर है उनके लिए जो उत्तर प्रदेश बोर्ड के 10th और 12th में जिन्होंने एग्जाम दिया है, ठीक है। एक बार दोस्तों आपको और बता देना चाहता हूँ कि इस बार UP बोर्ड ने सीबीएसई और सीआईएसई से आगे निकल गए UP बोर्ड, ठीक है। तो इस बार क्या हुआ है दोस्तों, UP बोर्ड सीबीएसई बोर्ड से भी आगे निकल गया। जैसे कि आप देख सकते हैं सीबीएसई और सीआईएससीई बोर्ड से आगे UP बोर्ड निकल गया है। ये दोनों बोर्ड अभी अपनी परीक्षाएं ही पूरी नहीं करा सके हैं, जबकि UP बोर्ड रिजल्ट देने की तैयारी कर रहा है। सीबीएसई और सीआईएसई की दसवीं बारहवीं के बच्चों के विषयों की परीक्षा एक से पंद्रह जुलाई के बीच होंगी।
उससे पहले यूपी बोर्ड रिजल्ट जारी होने की उम्मीद है, ठीक है। तो अभी इनकी जो परीक्षाएं बची हुई हैं सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड की, इनके दोस्तों क्या होगा कि एक से पंद्रह जुलाई के बीच में इनकी परीक्षाएं होंगी और उससे पहले जून में ही उत्तर प्रदेश बोर्ड रिजल्ट भी घोषित कर देगा। तो बहुत ही बड़ी खबर है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कोई भी न्यूज़ और भी आएगी तो मैं आपके लिए तुरंत वीडियो की सहायता से, वीडियो के माध्यम से आपके लिए वो खबर आप तक मैं पहुंचा दूंगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रहे, ठीक है। तो बेल आइकन को भी प्रेस करना जरूरी है, तभी आपके पास में नोटिफिकेशन जाएगी। और सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब करने से आपका कुछ नहीं जाता है, आपके लिए फ़ायदा ही होने वाला है। सब्सक्राइब करने में आपको कोई पैसा नहीं जाता है दोस्तों, ठीक है। तो जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को जल्दी जल्दी सभी लाइक कर दें, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।